पिछली सरकार कुआँ में कूद गई थी तो इनको कुआँ में कूदने की क्या आवश्यकता थी? अगर पिछली सरकार ने गलती की, पिछली सरकार ने अगर सात जिलों में, हम बात करें खूंटी के, लोहरदगा के, गुमला के, लातेहार के, दुमका के, पश्चिम सिंहभूम के, इन सात जिलों में आज पिछड़ों का आरक्षण इन लोगों ने जिला स्तरीय पदों पर शून्य कर दिया। अगर पिछली सरकार ने गलती किया था तो इनको सुधारने के लिए कौन रोका हुआ था? इनको सुधार करके संशोधित करना चाहिए। तो ये ये भी तो वही ढाक के तीन पात हो गए। आज उनको होश आया, जब सुप्रीम कोर्ट का लाठी चल रहा है तब इस वर्तमान सरकार को होश में आया और ये अभी ट्रिपल टेस्टिंग करने का सपना देख रही।
झारखंड विधानसभा में आज स्वास्थ्य विभाग पे चर्चा हो रही थी, तरह तरीके की बात सामने आई। कोई कह रहा है स्ट्रेचर है तो आदमी नहीं, आदमी है तो स्ट्रेचर नहीं। लंबोदर जी ने कहा कि ऐसा विभाग है जहां पैर के नीचे गोली लगी है, कमर के नीचे पंद्रह दिन से शरीर में ही पड़ा है। मंत्री कह रहे हैं अपने हालात नहीं देखी भाजपा दूसरे पर उंगली उठा रही है। स्वास्थ्य विभाग यूं ही चलता रहेगा। इस तरीके से पीएम वेंटिलेटर का भी मुद्दा उठा, चोरी और सीनाजोरी का भी मुद्दा उठा। हम हमारा मुद्दा दूसरा है। हमारे साथ डॉक्टर लंबोदर महतो हैं आजसू के। सरकार ने ये क्लियर कर दिया है कि हम इस महीने में जारी कर देंगे नोटिफिकेशन, नौकरी आ जाएगा। अब जेएमएम ये पूछना चाहती है कि अभी अप्रैल में ख़त्म होगा नगर निगम का टर्म, तो चुनाव नहीं होगा तो क्या पैसा आएगा? इसके लिए कौन जिम्मेदार है?
निश्चित रूप से इसके लिए राज्य सरकार जिम्मेवार है। विगत दो वर्ष विगत दो वर्षों से ये मामला चल रहा है। दो वर्षों से हम लोगों ने चिल्ला चिल्ला के इस सरकार को कहा कि आप ट्रिपल टेस्टिंग कराने के लिए कमीशन का गठन करो, रिपोर्ट लो, यहाँ के पिछड़ी जातियों को आप पंचायत चुनाव और नगर निकाय चुनाव में आरक्षण देने का। ये सरकार कान में तेल डाल कर सोई हुई थी। आज उनको होश आया, जब सुप्रीम कोर्ट का लाठी चल रहा है तब इस वर्तमान सरकार को होश में आया और ये अभी ट्रिपल टेस्टिंग करने का सपना देख रही है। अभी तक अभी तक नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ कि ट्रिपल टेस्टिंग कौन करेगा, कैसे करेगा, इसकी अधिसूचना अभी तक जारी नहीं हुई। लेकिन ये सपना देख रही है कि हम ट्रिपल टेस्टिंग कराएंगे। अच्छी बात है, करावे, जल्द करावे, जल्द ट्रिपल टेस्टिंग करावे, जल्द पिछड़ों को आरक्षण दे।
पर एक साल लग सकता है इसमें, तब तक तो एक साल तक कोई बॉडी नहीं रहेगा इलेक्टेड।
ये ये इसके लिए बिल्कुल पूरी तरह से सरकार जिम्मेवार है और सरकार जानबूझकर ऐसा कर रही है। विगत दो सालों से ये मामला चल रहा है ट्रिपल टेस्टिंग का, इसी सदन में चल रहा है, हम लोगों ने ही लाया है।
कई जिलों में जो जिला स्तर पे नौकरी निकलेगी वहाँ पिछड़ों का आरक्षण शून्य है। कह रहा है हमारे जेएमएम कह रही है हमारा देन नहीं, ये पिछली सरकार का देन है, उनसे पूछिए जाके, हमने तो ईडब्ल्यूएस को दे दिया दस परसेंट।
अगर अगर पिछली सरकार कुआं में कूद गई थी तो इनको कुआं में कूदने की क्या आवश्यकता थी? अगर पिछली सरकार ने गलती की, पिछली सरकार ने अगर सात जिलों में, हम बात करें खूंटी के, लोहरदगा के, गुमला के, लातेहार के, दुमका के, पश्चिम सिंहभूम के, इन सात जिलों में आज पिछड़ों का आरक्षण इन लोगों ने जिला स्तरीय पदों पर शून्य कर दिया। अगर पिछली सरकार ने गलती किया था तो इनको सुधारने के लिए कौन रोका हुआ था? इनको सुधार करके संशोधित करना चाहिए। तो ये ये भी तो वही ढाक के तीन पात हो गए। जो गलती पिछली सरकार ने किया, इस सरकार ने भी वही गलती किया। तो निश्चित रूप से अभी भी इनके पास वक्त है कि पिछली सरकार के किए गए गलती को ये सुधार करे और यहाँ राज्य की पिछड़ी जातियों के हक में उनके हक और अधिकार दिलाने के लिए आ, उनके हित में निर्णय ले।
एक आखिरी सवाल कह रहे हैं कि केला तो इतना मजबूत हो गया, पिछड़ा पिछड़ा का बात करते करते कि लोग दिल्ली पहुंच गया एक आदमी। बोले वहां जाके मोदी जी से क्यों नहीं मांग के लाते नौवीं अनुसूची में सत्ताईस परसेंट प्रोसेस तो हम कर दिए हैं।
आप आप दो चीज़ समझिए, नौवीं अनुसूची में क्या चीज़ शामिल होगा? नौवीं अनुसूची में कोई कानून शामिल होता है, कोई विधे विधे कोई विधे अधिनियम शामिल होता है। कौन सा अधिनियम शामिल होगा? ये ये सबसे पहले तो सरकार को ये स्पष्ट करना चाहिए कि ओबीसी आरक्षण वृद्धि का ये विधेयक अभी तक अधिनियम नहीं बना। सबसे या 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति से संबंधित जो विधेयक है, तो सबसे पहले इनको जो दो विधेयक है महत्वपूर्ण, उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति और ओबीसी आरक्षण वृद्धि, ये दोनों विधेयकों को पहले अधिनियम के रूप में सरकार अधिसूचित करे और अधिनियम बनने के बाद ही इसको प्रोटेक्टेड करने के लिए भारत के संविधान के नौवीं अनुसूची में शामिल करने के लिए भेजे। अभी कौन सा कौन सा विधेयक, कौन सा अधिनियम किया? तो पहले सरकार और सरकार में शामिल लोगों को स्पष्ट होना कि पहले हम अधिनियम बना लें और जो अधिनियम बनावे उसको संविधान की नौवीं सूची में शामिल करने के लिए भेजें।
तो सरकार कह रही है कि जब अगला सप्ताह से हम निकालेंगे या नौकरी, तो आपको लगता है पिछड़ों का ये सात पाँच जिला तो कहानी खत्म हो जाएगा?
नहीं, सात जिले में तो अभी ही इन लोगों ने खत्म कर दिया है और इसके इसके साथ ही सरकार के नियत और नीति बिल्कुल ही पिछड़ों के विरुद्ध में है। कभी भी ये सरकार नहीं चाह रही। अगर सरकार चाहती तो आज पंचायत चुनाव में दस हज़ार से पाँच पदों, दस हज़ार पाँच सौ से ज़्यादा पदों पर पिछड़ों के आरक्षण को छीनने का काम किया है, उसको सामान्य वर्ग को देने का काम किया है। तो ये सरकार पूरी तरह से पिछड़ी विरोधी है।
शुक्रिया। सोशल इंजीनियरिंग का फार्मूला आपको ऐसे नहीं समझ में आएगा। पार्टी करती कुछ है, बताती कुछ है और बत, इस वजह से वोट मांगती है कि हमने आपके लिए ऐसा किया। अभी भी जातिगत जो जनगणना एक बड़ा मुद्दा है और आरक्षण भी, कि राज्य में कितना प्रतिशत मिलना चाहिए आरक्षण पिछड़े को, और खासकर जो जिला स्तर पे वैकेंसी है, जिन जिलों में शून्य प्रतिशत जीरो मिला है आरक्षण पिछड़ी जाति को, उसका भरपाई कौन करेगा, कौन उसके लिए दोषी है। शुक्रिया।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.